नमस्कार दोस्तों, 23 मार्च 2022 के daily the Hindu editorial discussion में आपका स्वागत है। कौन कौन से इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं? पाँच आर्टिकल्स डिस्कस करने वाला हूँ। पहला आर्टिकल है masala to meaningful cinema. Basically तीन फिल्मों को लेके यहाँ पे जो ऑथर है वो बॉलीवुड इंडस्ट्री की तारीफ कर रहे हैं। एक तो मूवी है झुंड, जिसमें कास्ट आइडेंटिटी के बारे में बताया जाता है, जो कास्ट के आधार पर लोगों के अगेंस्ट वायलेंस होता है उसके बारे में बताया गया है। एक है गंगूबाई काठियावाड़ी, जिसमें ओवरऑल जो सेक्स वर्कर्स हैं जिनकी वल्नरेबिलिटी का फायदा उठाया जाता है, जिनको प्रॉपर प्रोटेक्शन नहीं मिली, इनको क्या परेशानी फेल कर, फेस करनी पड़ती है, ये दिखाया गया है। और तीसरी द कश्मीर फाइल्स, तो कश्मीरी पंडितों के अगेंस्ट क्या अत्याचार हुआ जम्मू एंड कश्मीर में, इसके बारे में दिखाया गया। तो कुल मिला के ये तीन फिल्में बॉलीवुड को कन्वेंशनल सिनेमा से अलग करती हैं। बॉलीवुड को बेसिकली एक मनी मेकिंग मशीन समझा जाता है, जहां पे बेसिकली इस प्रकार के मेलोड्रामेटिक मूवीज को दिखा के, डांस दिखा के, एक्शन दिखा के, ड्रामा दिखा के पैसा कमाने की कोशिश की जाती है। फाइनली यहाँ पे जो बॉलीवुड सिनेमा है वो थोड़ा कन्वेंशनल से अलग हटके सोशल रियलिटीज को दिखाने की कोशिश कर रहा है। लेकिन इसमें कुछ चीजें गड़बड़ भी हो रही हैं, जैसे फॉर एग्जांपल कश्मीर फाइल के रिस्पेक्ट में दिखाया गया है कि यहाँ पे मुस्लिम्स को विक्टिम्स की तरह दिखाया जा रहा है। तो कुछ पॉइंट्स यहाँ पे ऑथर ने बताए हैं, इन पॉइंट्स को समझने की कोशिश करेंगे। अगला जो आर्टिकल है वो है the blow to equitable access to essential medicine. यहाँ पे विश्वजीत धर साहब और के एम गोपा कुमार साहब क्या बता रहे हैं कि भाई देखिए, इंडिया साउथ अफ्रीका ने एक मुहिम छेड़ी थी कि भाई डब्ल्यूटीओ में ट्रिप्स का वेवर मिल जाए कोविड से रिलेटेड वैक्सीन्स और टेक्नोलॉजीज को, जिसके चलते इन वैक्सीन्स को जल्दी से जल्दी बनाया जाए, दुनिया भर में एक्सपोर्ट किया जाए, गरीब कंट्रीज में भी इन वैक्सीन्स को पहुंचाया जाए। फाइनली यूरोपियन यूनियन यहाँ पे कुछ आइडियाज दे रहा है, लेकिन वो आइडियाज बिल्कुल भी प्रॉपर नजर नहीं आ रहे हैं ऑथर को। ये आइडियाज जो बेसिक एथोस था दुनिया भर को क्वालिटी वैक्सीन्स और टेक्नोलॉजी पहुंचाने का, उस एथोस को डिफीट कर रहे हैं। कैसे डिफीट कर रहे हैं ये देखेंगे। Indian Legislative Services के रिस्पेक्ट में व्यू पॉइंट दिया हुआ है। यहाँ पे राज्यसभा के सेक्रेटरी जनरल के हिसाब से समझाया गया है कि राज्यसभा की सेक्रेटरी जनरल जैसी पोस्ट के ऊपर भी रिटायर्ड ब्यूरोक्रेट्स को बैठा दिया जाता है, जबकि यहाँ पे रिटायर्ड ब्यूरोक्रेट्स नहीं, सब्जेक्ट एक्सपर्ट्स को बैठाना चाहिए, और सब्जेक्ट एक्सपर्ट्स को यहाँ पे बैठने का मौका नहीं दिया जाता है। तो बेसिकली इंडिया को एक Indian Legislative Services की जरूरत क्यों है? एक लाइन में मैं अगर आपको इस पर्टिकुलर आर्टिकल का सार समझाऊं तो यह है कि देखिए, पार्लियामेंट के अंदर सेक्रेटेरिएट, सचिवालय की बड़ी इंपॉर्टेंस होती है। पार्लियामेंट के अंदर जैसे फॉर एग्जांपल पार्लियामेंट के अंदर हो गया लोकसभा, राज्यसभा। अब लोकसभा राज्यसभा में जो भी मेंबर सेलेक्ट होके आए हैं वो किसी पॉलिटिकल पार्टी के, कुछ लोग इंडिपेंडेंट है, ज्यादातर पॉलिटिकल पार्टी के हैं। अब उसमें से एक पॉलिटिकल पार्टी सरकार बनाती है लोकसभा के अंदर, उसका एक एग्जीक्यूटिव होता है। एग्जीक्यूटिव मतलब काउंसिल ऑफ मिनिस्टर, जिसमें टॉप पे प्राइम मिनिस्टर है, नीचे उसके मिनिस्टर हैं। ये एग्जीक्यूटिव बहुत ताकतवर होता है। पार्लियामेंट के अंदर एग्जीक्यूटिव, पार्लियामेंट की प्रीमाइसेस के अंदर एग्जीक्यूटिव जरूर से ज्यादा ताकतवर ना हो जाए, इसके लिए एक इंडिपेंडेंट सेक्रेटेरिएट सर्विसेज का होना जरूरी है, सचिवालय का होना जरूरी है। जो सचिवालय है पार्लियामेंट के अंदर का, लोकसभा राज्यसभा का अंदर का, वो सरकार के हिसाब से ना चले, सारे पार्लियामेंट्री मेंबर्स के लिए काम करे। इसलिए जरूरी है कि सेक्रेटरी जनरल और सेक्रेटेरिएट की जो रिक्रूटमेंट होते हैं वो एक स्पेसिफिक सर्विस से हो, जिसका नाम होगा Indian Legislative Service.
और इस रिस्पेक्ट में कुछ व्यू पॉइंट दिए हुए हैं। डॉक्टर पीपी के राम रामाचार्य जी, जिसको 1 सितंबर 2021 को राज्यसभा का सेक्रेटरी जनरल बनाया गया, तो तीन महीने के अंदर हटा दिया गया था, इसके एग्जाम्पल से चीजें समझाई गई हैं, तो इसको हम लोग यहाँ पे देखेंगे। फिर गोवा के अंदर प्रमोद सावंत जी को फिर से चीफ मिनिस्टर बना दिया गया। क्या लॉजिक लगाया यहाँ पे बीजेपी ने, इसके बारे में बात करेंगे। और पुष्कर सिंह धामी साहब, इनको उत्तराखंड का सीएम बनाया गया, भले ही ये अपनी एमएलए की सीट हार गए। इसका मतलब क्या है कि कहीं ना कहीं पुष्कर सिंह धामी साहब ने कुछ ना कुछ अच्छा किया है उत्तराखंड के अंदर। पिछले हमने एक दो सालों में देखा है कि तीन सीएम बदल गए, एक्चुअली दो सीएम बदल गए और तीसरे थे पुष्कर सिंह धामी। तो इस रिस्पेक्ट में इस पर्टिकुलर न्यूज में देखेंगे कि क्यों पुष्कर सिंह धामी को फिर से यहाँ पे सीएम बना दिया गया, जबकि वो एमएलए ही है केवल, जबकि वो एमएलए ही नहीं बन पाए हैं, ठीक है ना, अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी से वो हार गए हैं। किस प्रकार से वो कंटिन्यू कर सकते हैं चीफ मिनिस्टरशिप की सीट पे छह महीने के बाद, इसके पॉइंट्स को भी खंगालेंगे। हालाँकि ये पॉइंट्स हम वेस्ट बंगाल में ममता बनर्जी जी की एग्जाम्पल से भी समझ चुके हैं। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं यहाँ पे छोटा आर्टिकल शुरू करता हूँ, Masala to meaningful cinema, making more films on Dalit and Adivasis will liberate the Hindi film industry from its commercial and communal appendages. आगे बढ़ने से पहले video पे लाइक का बटन दोस्तों, चैनल को अब तक शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया कर लीजिए, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, दोनों ही चीजों का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ। टेलीग्राम ग्रुप पे आपको मेरे लेक्चर्स की पीडीएफ वगैरह मिल जाया करेंगी। The Hindu की पीडीएफ मैं इसलिए नहीं दे रहा हूँ क्योंकि The Hindu के ई पेपर का एडिशन खरीद लीजिए, वहां पे आपको उसकी पीडीएफ मिल जाएगी। अगर आप पढ़ पाना तो ठीक है, नहीं तो आप मेरे लेक्चर सुन लीजिए, इसी से आपको ठीक ठाक चीजें समझ में आ जाएंगी। तो चलिए भाई शुरू करते हैं। अच्छा, एक चीज और, if possible please click the join button. तो तीन रिसेंट हिंदी फिल्म, एक तो द झुंड, एक तो झुंड, दूसरी गंगूबाई काठियावाड़ी, तीसरी कश्मीर फाइल्स, ये तीनों ही बॉलीवुड की कन्वेंशनल सिनेमैटिक टेम्परामेंट को तोड़ती हैं। कहीं ना कहीं ये तीनों ही फिल्में रियल लाइफ स्टोरीज पर आधारित हैं, माइनॉरिटीज के स्ट्रगल को दिखाती हैं और डोमिनेंट सोशल टेबूज को पॉइंट आउट करती हैं। जो कश्मीर फाइल जैसी फिल्म है जिसने एक माइनॉरिटी ग्रुप की प्रॉब्लम्स को दिखाया है, ये कहीं ना कहीं जो बाकी फिल्म डायरेक्टर्स है, फिल्म मेकर्स हैं, उनको एस्पिरेशन दे सकता है कि वो ऐसे टॉपिक्स पे फिल्म बनाएं जो कि सोशल रियलिटीज को पॉइंट आउट करती हैं। अब ये अलग बात है कि कश्मीर फाइल्स को राज्य की सरकार की तरफ से, केंद्र की सरकार की तरफ से, सिविल सोसाइटी की तरफ से, फिल्म गोअर्स की तरफ से काफी सपोर्ट मिला है। विवेक अग्निहोत्री जी को तो यहाँ पे कितनी धमकियां मिली, इनको पता नहीं कौन सा सिक्योरिटी कवर अवेलेबल करवाया गया। तो कहीं ना कहीं इस प्रकार की फिल्में बनाना कभी-कभी खतरनाक भी हो जाता है, कभी-कभी आपको डेथ थ्रेट्स इशू हो जाते हैं, ठीक है। तो उसके बाद झुंड नाम की जो मूवी है, जो कि जो डिसएडवांटेज सेक्शन है दलित का, इनको क्या-क्या प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ती है इसके बारे में बताता है। जो गंगूबाई काठियावाड़ी है, जो वल्नरेबल सेक्टर है सेक्स वर्कर्स का, इनको क्या प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है इसके बारे में बताता है। तो बेसिकली इन तीन वीडियोस को बना के बॉलीवुड सोशल जस्टिस को यहाँ पे सर्व करने की कोशिश कर रहा है। बॉलीवुड का क्या है कि ये ज्यादातर मेलोड्रामेटिक मूवीज बनाते हैं, सॉन्ग, नाच गाना हो रहा है, डांस हो रहा है, एक्शन हो रहा है, तो इस प्रकार की मूवीज बनाते हैं और उससे ये कमाते हैं पैसा। अब इंडिया का क्राउड ही ऐसा है, इंडिया को देखनी ही मूवीज हैं बिल्कुल चेन्नई एक्सप्रेस टाइप, उनको ज्यादा दिमाग वाली इंटरस्टेलर आधे लोगों को समझ में नहीं आएगी, तो चेन्नई एक्सप्रेस में शाहरुख खान नाच रहे हैं वही ज्यादा बढ़िया लगता है। तो बेसिकली जो मूवीज का कॉमर्शियल सक्सेस है उसी हिसाब से हमारे फिल्म मेकर्स मूवी बनाएंगे। हमारे फिल्म्स के जो हीरो होते हैं, ऐसा नहीं कि वो दिमाग वाली मूवीज नहीं बना सकते, लेकिन वो चलेंगे नहीं इंडिया के अंदर। इंडिया के अंदर लोगों को ये मार धाड़ और मेलो ड्रामा और थोड़ा सा रोमांस ये सभी अच्छा लगता है। लेकिन ऐसा नहीं कि इससे पहले कभी हिंदी में मीनिंगफुल फिल्में नहीं बनी है। जैसे अर्ली हिंदी सिनेमा की बात करोगे तो पुअर वर्किंग क्लास की प्रॉब्लम्स को दिखाने के लिए एक मूवी आई थी दो बीघा जमीन, माइग्रेंट्स की प्रॉब्लम को दिखाने के लिए एक मूवी आई थी जागते रहो, पैट्रियार्चल मेलोडीज को दिखाने के लिए आई थी साहब बीवी और गुलाम, पॉलिटिकल टर्माइल को दिखाने के लिए एक मूवी आई थी गर्म हवा। नो डाउट इन मूवीज ने कहीं ना कहीं सोशल रियलिटीज को पॉइंट आउट किया। तो हिंदी सिनेमा को बिल्कुल भी इरेलीवेंट बोल देना, हमेशा के लिए इरेलीवेंट बोल देना, वो सही नहीं है। बट पिछले कई सालों में ये देखा गया कि हिंदी सिनेमा एक प्रकार के ट्रेंड को फॉलो कर रहा है, और वो ट्रेंड किस पे आधारित है, तो सीधी सीधी बात इस चीज के ऊपर आधारित है, वो फिल्में बनाओ जिनसे पैसा कमाया जा सके, जिनको लोग देखना पसंद करते हो और जिनमें ज्यादा सोशल कंट्रोवर्सी ना उठे। देखिए, सोशल कंट्रोवर्सी को झेल पाना सबके बस की बात यहाँ पे नहीं है। कश्मीर फाइल्स को यहाँ पे सरकार का सपोर्ट मिला है, हर सोशली कंट्रोवर्शियल मूवी को सरकार का सपोर्ट मिले ऐसा यहाँ पे जरूरी नहीं है। तो एक डायरेक्टर, एक फिल्म मेकर भी डरता है कि भाई जो पर्टिकुलर टॉपिक किसी पर्टिकुलर कास्ट, कम्युनिटी, धर्म को छेड़ रहा हो, उसमें ना ही घुसो, ज्यादा बेटर है। ठीक है ना, ये सब चीजें हैं। अब ओवरऑल इंडिया के अंदर कास्ट आइडेंटिटी को पॉइंट आउट करने के लिए, मतलब बेसिकली कास्ट के आधार पर जब लोगों के साथ अत्याचार होता है, उस चीज को पॉइंट आउट करने के लिए मूवीज कम बनती हैं। जैसे फॉर एग्जांपल इंडिया के अंदर अगर आप दलित और आदिवासी की पॉपुलेशन की बात करें तो लगभग एक चौथाई पच्चीस प्रतिशत आबादी इंडिया के अंदर दलित और आदिवासी की है। और अगर उत्तर प्रदेश, बंगाल, पंजाब की बात करें तो यहाँ पे भी एवरेज दलित पॉपुलेशन 25 परसेंट है। झारखंड, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, उड़ीसा की बात करें तो 25, 20 से 30 परसेंट है दलित आदिवासी पॉपुलेशन। इस पॉपुलेशन को बहुत हद तक सोशल निग्लेक्ट और ह्यूमिलिटी, ह्यूमिलिएशन झेलना पड़ता है। देखिए, ऐसा नहीं है कि जितने भी दलित हैं और आदिवासी हैं वो पिछड़े हुए हैं। बहुत सारे दलित और आदिवासी अपनी कैपेबिलिटी के दम पे ऊपर आए हैं, उन्होंने सोसाइटी में एक मुकाम हासिल किया है, उनकी कुछ स्टैंडिंग है सोसाइटी के अंदर। लेकिन एक बहुत बड़ा तबका वो भी है जो अभी भी गांव में है, जो अभी भी फाइनेंशियली वल्नरेबल है, उनके पास पैसा नहीं है, सोशल स्टैंडिंग नहीं है, अपर कास्ट के लोग गांव में उनको परेशान करते हैं। तो इन प्रकार के लोगों की परेशानी को अगर आप फिल्मों के माध्यम से पॉइंट आउट करते हो तो मेरे आपके जैसे लोग जो कि शहर में रहते हैं, जिनको शायद इन लोगों की प्रॉब्लम के बारे में अवेयरनेस ना हो, वो उस प्रॉब्लम को देखेंगे और हमारे दिल में भी एक एथिकल फीलिंग आएगी और ओवरऑल इसी एथिकल फीलिंग के थ्रू हम एक सोशल ट्रांसफॉर्मेशन कर सकते हैं, अपने देश में जो जीने के माहौल है इनको सुधार सकते हैं। बेसिकली किसी भी प्रकार का जो डिस्क्रिमिनेशन है दलित्स के अगेंस्ट, आदिवासीज के अगेंस्ट, रिलीजियस माइनॉरिटीज के अगेंस्ट, उसको खत्म कर सकते हैं। बट वो रोल यहां नहीं पे किया है बॉलीवुड ने।
बॉलीवुड किस प्रकार की फ़िल्में बनाता है? तो भाई पेट्रियोटिज्म से बनी हुई फ़िल्म बना दी तो राज़ी बन गई, मुल्क बन गई, केसरी बन गई। इस्लामिक टेररिज्म से बनी हुई बना दी, Wednesday, Neerja, hotel Mumbai. Secularism से बनी हुई बना दी, Chak De India, Haider, communal tension से भरी हुई बना दी, शाहिद, परजान, ये Parzania, Firaaq, inter community love stories, Ishaqzaade, Kedarnath, Padmaavat, ये सब पॉपुलर थीम्स हैं। अब ऐसा नहीं है कि इन पॉपुलर थीम्स में कोई सोशल मैसेज नहीं है, बट कभी-कभी वो सोशल मैसेज निगेटिव चला जाता है। कैसा निगेटिव? तो कभी-कभी इस प्रकार की फ़िल्मों में जो मुस्लिम कम्युनिटी के लोग हैं उनको एग्रेसर की तरह दिखाया जाता है, वॉलेंट एग्रेसर की तरह या एंटी नेशनल की तरह दिखाया जाता है, जो कि सही नहीं है 99.99% केसेस में। कुछ लोग जरूर धर्म के नाम पे इंडिया से अलग होने की बात कर सकते हैं, बट ओवरऑल फ़िल्मों में एक थीम को प्रोपाउंड करना कि जो मुस्लिम कम्युनिटी के लोग हैं वो एंटी इंडिया हैं, वो गलत है। यहाँ पे कुछ लोग तो एंटी इंडिया है, जैसे फॉर एग्जांपल अब इंडिया पाकिस्तान का मैच होता है, पाकिस्तान जीत जाता है तो कुछ लोग पाकिस्तान की जीत को सेलिब्रेट करने लगते हैं, वो तो माशाअल्लाह है भाई, इंडिया में रह के इंडिया की हवा में सांस लेके दूसरी कंट्री की बात कर रहे हैं। लेकिन ज्यादातर लोग ऐसे नहीं है और ये जो फ़िल्में हैं कहीं ना कहीं मुस्लिम कम्युनिटी को गलत लाइट में दिखाती हैं, ये भी यहाँ पे बताया जा रहा है। तो कुछ इस प्रकार के अमेंडमेंट्स यहाँ पे करने की जरूरत है कि ठीक है, आप माइनॉरिटी प्रॉब्लम्स को भी पॉइंट आउट करो, कश्मीरी पंडित्स के अगेंस्ट जो अत्याचार हुआ इसको भी पॉइंट आउट करो, साथ साथ ओवरऑल पूरी की पूरी कम्युनिटी को आप डिफाइल मत करो, उनको गलत लॉजिक से मत दिखाओ। ये भी यहाँ पे ऑथर बोल रहा है। बेसिकली ऑथर यहाँ पे बॉलीवुड सिनेमा की बात कर रहा है और बॉलीवुड सिनेमा के थ्रू सोशल चेंज की बात कर रहा है और गंगूबाई काठियावाड़ी की यहाँ पे तारीफ कर रहा है। क्या प्रॉब्लम होती है सेक्स वर्कर्स को, किस प्रकार की प्रॉब्लम्स के थ्रू उनको गुजरना पड़ता है, इस चीज को यहाँ पे पॉइंट आउट कर रहा है। सिनेमा के अंदर सेंसिटिविटी और इंटेलेक्चुअल क्रिएटिविटी को दिखाना जरूरी है और उसको इस प्रकार से दिखाइए कि एक प्रॉपर सोशल मैसेज जाए, ना कि ये मैसेज जाए कि कॉलेज में लोग गए, बच्चे गए, वहाँ पे नाच रहे हैं, बाइक घुमा रहे हैं, उससे ज्यादा कुछ सीखने को मिलता नहीं है। ठीक है ना। Bollywood should be a medium of social change. Adivasi, बहुजन लोगों को ओवरऑल हिंदी फ़िल्म इंडस्ट्री के थ्रू सोशल सेग्रीगेशन से बचाया जा सके, लोगों के अंदर यह अवेयरनेस लाई जा सके कि सोसाइटी में किसी प्रकार का डिस्क्रिमिनेशन ना हो, ये हमारा टारगेट होना चाहिए हमारी फिल्मों के थ्रू। ये हरीश एस वानखेड़े साहब बोल रहे हैं, असिस्टेंट प्रोफेसर हैं centre for political studies JNU New Delhi के। इनका व्यू पॉइंट काफी अच्छा लगा यहाँ पे। अगली बात करते हैं धामीज क्लेम। इस आर्टिकल में ज्यादा कुछ है नहीं। तो भैया अपनी एमएलए की सीट तो हार गए पुष्कर सिंह धामी, लेकिन उसके बाद भी चीफ मिनिस्टर बना दिए गए। जब उत्तराखंड के इलेक्शन रिजल्ट्स निकल के आए थे, बीजेपी तो बड़े आराम से जीत गई थी, लेकिन पुष्कर सिंह धामी हार गए थे। इनकी जो असेंबली इलेक्शन सीट है खातिमा, यहाँ से दो बार चुने गए, लेकिन इस बार ये हार गए। तो सवाल उठ गया, एक्चुअली सवाल इसलिए भी उठ गया क्योंकि पुष्कर सिंह धामी को सीएम बनने ज्यादा समय नहीं हुआ था, ठीक है ना, और ऊपर से एमएलए की सीट हार गए तो सबको लगा इनको सीएम नहीं बनाया जाएगा, लेकिन बीजेपी की लीडरशिप ने इन्हीं को सीएम बनाया है। मतलब कहीं ना कहीं बीजेपी की लीडरशिप को इस बात के अंदर भरोसा है कि ओवरऑल पुष्कर सिंह धामी उत्तराखंड में चीजों को संभाल पाएँगे।
कुछ रेवोल्यूशनरी स्टेप्स लिए हैं यहाँ पे पुष्कर सिंह धामी ने, जैसे फॉर एग्जांपल चार धाम प्रोजेक्ट हो गया और ओवरऑल ये जो बड़ी बड़ी रिलीजियस श्राइन्स हैं इनको एक कॉमन मैनेजमेंट बोर्ड के अंदर लेके आना, इस बात को लेके कहीं ना कहीं उत्तराखंड के अंदर बवाल चल रहा था। ग्राउंड लेवल पर उत्तराखंड में पुष्कर सिंह धामी ने कुछ ऐसे डिसीजंस लिए हैं कि वो अलग अलग कम्युनिटी के लोगों को एक दूसरे के साथ मिला पा रहे हैं। ब्राह्मण जो नाराज हो रखे थे बीजेपी पार्टी से, उनको वो बीजेपी की पार्टी की फोल्ड में लेके आ पा रहे हैं। तो इसीलिए ये जो एबीवीपी के through groomed 46 year old chief minister हैं, इनके ऊपर भरोसा दिखाया प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के मेंबर रहे हैं। बेसिकली उत्तराखंड के अंदर जो बीजेपी की शिप की कमान है, सरकार की कमान है, इसको प्रॉपर तरीके से पुष्कर सिंह धामी बचा सकते हैं, इसलिए इनको यहाँ पे एक मौका दिया गया है। हालाँकि ये मौका के साथ बहुत सारे चैलेंजेस भी हैं, क्योंकि देखिए राज्य की सरकार कहीं ना कहीं ओवरऑल बीजेपी को चाहती थी नहीं चाहती थी, वो तो एक अलग बात है। सही बात तो यह है कि प्रिकेरियस अनएम्प्लॉयमेंट है उत्तराखंड के अंदर, और भी बहुत से इश्यूज हैं। चार धाम प्रोजेक्ट की बात कर लीजिए, जो फोर हिंदू पिलग्रिमेज साइट्स को एक पर्टिकुलर मैनेजमेंट बोर्ड के अंदर लाने वाली बात है, इस पर्टिकुलर टॉपिक्स को देख लीजिए। तो इन टोटल टॉपिक्स के चलते पुष्कर धामी की परफॉर्मेंस को अच्छा समझा गया, यहाँ पे उनको मौका दिया गया। लेकिन बीजेपी के ही कुछ और दिग्गज हैं जो यहाँ पे उनकी सीट हड़पने की कोशिश करेंगे, और वो बहुत पुराने हैं, ज्यादा एक्सपीरियंस्ड है पॉलिटिक्स में पुष्कर सिंह धामी से, तो वो पुष्कर सिंह धामी के लिए प्रॉब्लम भी क्रिएट कर सकते हैं। आगे आने वाले समय में पुष्कर सिंह धामी किस प्रकार से बीजेपी की कमान चलाएँगे, सरकार की कमान चलाएँगे उत्तराखंड के अंदर, this will be a thing watched by the whole of India, और इसके बेसिस पे ही फ्यूचर में ये सीएम रहेंगे या नहीं रहेंगे, इस बात पे डिसीजन होगा। अगला, status quo and beyond, chief minister Sawant need to build on Goa strong fundamentals. देखिए भैया, ये गोवा के सीएम थे पहले Pramod Sawant on behalf of BJP, इस बार भी गोवा के सीएम प्रमोद सावंत ही रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी ने स्टेटस को मेंटेन किया है, प्रमोद सावंत की जगह किसी और को यहाँ पे सीएम नहीं बनाया गया। टोटल 40 सीटें हैं गोवा की लेजिस्लेटिव असेंबली में, जिसमें बीजेपी ने 20 जीती हैं। 2017 में जब इलेक्शन हुए थे तो बीजेपी ने 13 सीटें जीती थी, इस बार बीजेपी ने 20 सीटें जीती हैं। तो भले सीटें बीजेपी ने इतनी जीतनी है कि वो अपनी सरकार बना सकते हैं, लेकिन जो परसेंटेज शेयर है वोट का वो ज्यादा नहीं बढ़ा है। गोवा के अंदर 2017 में जब इलेक्शन हुए थे तो जितना परसेंटेज शेयर वेट मिला था बीजेपी को, इस बार केवल 0.8 परसेंटेज पॉइंट ज्यादा मिला है। और कहीं ना कहीं एक सर्वे ये भी बताती है कि बहुत ज्यादा बीजेपी पॉपुलर नहीं थी गोवा के अंदर। Centre for the study of developing societies Lokniti survey बताती है कि केवल 31% रिस्पोंडेंट ये चाहते थे कि बीजेपी वापस फिर से ताकत में आए, लेकिन चूँकि गोवा के अंदर जो अपोजिशन था वो बहुत टूटा हुआ था, बहुत ज्यादा आप कह सकते हो सेग्रीगेटेड था, इसलिए बीजेपी को हरा पाना यहाँ पे थोड़ा सा मुश्किल हो गया।
जब बीजेपी जीत गई तो इस बात के ऊपर बहस हुई कि भाई कौन बनेगा सीएम, लेकिन मिस्टर सावंत को यह सीट फिर से यहाँ पे दे दी गई है। क्यों दे दी गई है? क्योंकि ऑलरेडी गोवा के अंदर जो पॉलिटिकल लैंडस्केप है वो काफी फ्रेजाइल चल रहा है, फ्रेजाइल पॉलिटिकल इकोसिस्टम है, तो यहाँ पे लेजिस्लेटर्स को आइडेंटिफाई करना मुश्किल हो रहा है। तो एक नाम जो कि पहले से ही चल रहा है, जिसके ऊपर कहीं ना कहीं लोगों का भरोसा है, क्योंकि 40 में से 20 सीटें मिली हैं बीजेपी को, तो इसलिए यहाँ पे प्रमोद सावंत जी को फिर से यहाँ पे चीफ मिनिस्टर बना दिया गया। बीजेपी के लिए सरकार बहुत कंफर्टेबली बन गई है, क्योंकि आप कह लो दो एमएलए महाराष्ट्रवादी गोमंतक पार्टी ये भी सपोर्ट कर रहे हैं बीजेपी को, तीन इंडिपेंडेंट एमएलए भी बीजेपी को यहाँ पे सपोर्ट कर रहे हैं। तो आराम से 40 में से 25 लोगों का सपोर्ट पाके प्रमोद सावंत जी अपनी सरकार बना लेंगे। लेकिन ओवरऑल बहुत से इश्यूज हैं गोवा के अंदर। गोवा के अंदर अनएम्प्लॉयमेंट बहुत ज्यादा बढ़ रहा है, पैंडेमिक का मिसमैनेजमेंट हुआ है, टूरिज्म कहीं ना कहीं कम हो गया है। गोवा एक ऐसा स्टेट है जहां पे ह्यूमन डेवलपमेंट इंडाइसेस बहुत ज्यादा है, पर कैपिटा इनकम बाकी देश से ज्यादा है, पॉवर्टी रेट्स कम है, लिटरेसी रेट्स ज्यादा है, गुड क्वालिटी एजुकेशन लोगों को ज्यादा मिलती है, स्कूल ड्रॉप आउट रेट कम है, तो लोग पढ़े लिखे हैं गोवा के अंदर। अब इस बीच में पढ़े लिखे लोग हमेशा अपने इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव को अकाउंटेबल करते हैं। तो यहाँ पे इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव के लिए ऑन टोज रहना, लोगों के लिए लगातार काम करते रहना, उनकी प्रॉब्लम को समझना, ये बहुत ज्यादा जरूरी है। तो कहीं ना कहीं गोवा के सीएम के सामने यहाँ पे चैलेंजेस हैं। अब ये चैलेंजेस को कैसे टेकअप करते हैं वो आगे आने वाले समय में ही हमको पता चलेगा। ठीक है भाई, क्या क्या करना होगा प्रमोद सावंत जी के एजेंडा पे, क्या क्या हो सकता है? तो post Covid 19 management, travel और टूरिज्म इंडस्ट्री को रिवाइव करना, क्योंकि कहीं ना कहीं ट्रेवल और टूरिज्म इंडस्ट्री बहुत हद तक गोवा की इकोनॉमी को सस्टेन करता है। फिर स्टेट के हाई लिटरेसी रेट के चलते इनके फूड प्रोसेसिंग सेक्टर को अच्छा करना, आईटी सर्विसेज में बूम लाना, बायोटेक्नोलॉजी के सेक्टर्स को आगे बढ़ाना, environmentally cost effective mining activities को प्रमोट करना, ठीक है ना, ऐसी माइनिंग करो जिससे इन्वायरमेंट को भी नुकसान ना पहुंचे और इकोनॉमिक एक्टिविटीज को भी पुश मिले। ये ओवरऑल कुछ ऑब्जेक्टिव्स होंगे यहाँ पे प्रमोद सावंत के। लेट्स सी वो किस हद तक इस ऑब्जेक्टिव्स को पूरा कर पाते हैं। ठीक है भाई, नेक्स्ट आर्टिकल में चलते हैं, needed an Indian legislative service. भाई देखिए, विनोद भानु साहब यहाँ पे बोल रहे हैं कि अगर एक कॉमन सर्विस बना दी जाए लेजिस्लेटिव बॉडीज के लिए, पंचायत लेवल से लेके पार्लियामेंट तक जितना भी सेक्रेटेरियल स्टाफ होता है इन रिप्रेजेंटेटिव बॉडीज में, लोकसभा रिप्रेजेंटेटिव बॉडी है, राज्यसभा रिप्रेजेंटेटिव बॉडी है, पंचायत रिप्रेजेंटेटिव बॉडी है, और इन सब बॉडी में एडमिनिस्ट्रेटिव कामों को करने के लिए एक स्टाफ होता है जिसको आप बोलते हो सचिवालय का स्टाफ, सेक्रेटेरियल स्टाफ। इस सेक्रेटेरियल स्टाफ में रिक्रूटमेंट के लिए एक Indian Legislative Service बनाई जानी चाहिए। क्यों बनाई जानी चाहिए, इसकी पॉलिटिकल एक्सपीडियंसी क्या है, इसको समझने की कोशिश करते हैं। आर्टिकल लिखा है आपका विनोद भानु साहब ने, ये डायरेक्टर है centre for legislative research and advocacy new Delhi के। क्यों ये ऐसा लिखे, सबसे पहले समझते हैं। विनोद भानु साहब यहाँ पे लिख रहे हैं कि एम वेंकैया नायडू साहब ने 1 सितंबर 2021 को राज्यसभा के अंदर जो सेक्रेटरी जनरल की पोस्ट थी वो दी डॉक्टर पीपी के रामाचार्युलू को।
अब ये न्यूज बहुत बड़ी थी। क्यों बड़ी थी? क्योंकि समझिए, ज्यादातर ये जो सेक्रेटरी जनरल की पोस्ट है ना, इस पे सीनियर आईएएस, आईपीएस या आईआरएस ऑफिसर, मतलब ब्यूरोक्रेसी, सीनियर सिविल सर्विसेज की ब्यूरोक्रेसी, और ज्यादातर वो ब्यूरोक्रेसी जो कि रिटायर हो चुके हैं उनको बैठाया जाता है। ठीक है भाई, तो ओवरऑल ब्यूरोक्रेट्स बैठेंगे सेक्रेटरी जनरल की सीट पे राज्यसभा के अंदर, ये बात ऑलमोस्ट तय होती है। लेकिन यहाँ पे किसको बैठा दिया गया? डॉक्टर पीपी के रामाचार्युलू को। डॉक्टर पीपी के रामाचार्युलू ये कौन थे? तो ये भाई आप कह सकते हो राज्यसभा के सेक्रेटेरियल स्टाफ में ही काम करते थे, लेकिन राज्यसभा का सेक्रेटेरियल स्टाफ रिपोर्ट किसको करता है? सेक्रेटरी जनरल को। अब राज्यसभा के सेक्रेटेरियल स्टाफ में से ही सेक्रेटरी जनरल बना दिया गया, ब्यूरोक्रेसी को यहाँ पे स्किप कर दिया गया। तो ये एक प्रोग्रेसिव डिसीजन था एम वेंकैया नायडू का, और इनकी तारीफ भी काफी की गई, लेकिन इनके ऊपर प्रेशर भी बहुत आया, बहुत प्रेशर आया एम वेंकैया नायडू के ऊपर। और इस प्रेशर के चलते आप देखोगे कि तीन महीने के अंदर अंदर रामाचार्युलू जी को अपनी सीट पर से हटा दिया गया और उसके बजाय सीट पे बैठाया गया पीसी मोदी साहब को। और पीसी मोदी साहब एक रिटायर्ड आईआरएस ऑफिसर हैं, मतलब ब्यूरोक्रेसी के मेंबर हैं। तो अब आप समझिए, राज्यसभा के अंदर सेक्रेटरी जनरल बनना चाहिए वहीं के एडमिनिस्ट्रेटिव स्टाफ का एक मेंबर, बनाया भी गया, लेकिन बाद में इनको हटा के किसको बना दिया गया? पीसी मोदी, एक ब्यूरोक्रेट को बना दिया गया। और ज्यादातर जो सेक्रेटरी जनरल बने हैं राज्यसभा के अंदर वो ब्यूरोक्रेट्स ही रहे, senior IAS, IPS, IRS officer ही रहे। यहाँ पे ओवरऑल ब्यूरोक्रेट्स को क्यों ना बनाया जाए और एडमिनिस्ट्रेटिव स्टाफ की ऑटोनॉमी को कैसे मेंटेन किया जाए। समझिए, लोकसभा के अंदर बीजेपी पार्टी की सरकार है, बीजेपी पार्टी का एग्जीक्यूटिव है जिसमें टॉप में प्राइम मिनिस्टर है और नीचे मिनिस्टर्स हैं। अब ये एग्जीक्यूटिव बहुत स्ट्रांग है, ये पूरे देश को चला रहा है, लेकिन इस एग्जीक्यूटिव को रिस्पॉन्सिबल करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी है? पार्लियामेंट की। पार्लियामेंट के अंदर वो एमपीज जो कि अपोजिशन को बिलोंग करते हैं, रूलिंग पार्टी को बिलोंग नहीं करते, वो सवाल पूछ पूछ के सही समय पे पार्लियामेंट के फ्लोर पे रूलिंग पार्टी को अकाउंटेबल ठहराएँगे। और पार्लियामेंट के अंदर जो भी एडमिनिस्ट्रेटिव काम होता है वो कौन करता है? पार्लियामेंट का सचिवालय करता है। लोकसभा का अलग सचिवालय है, राज्यसभा का अलग सचिवालय है। इस सचिवालय का इंडिपेंडेंट रहना जरूरी है। अब इस सचिवालय का, मान लीजिए राज्यसभा के अंदर जो सेक्रेटरी जनरल है, जो कि उस सचिवालय का हेड है, राज्यसभा का सेक्रेटरीट का हेड है, अगर वो एक इंडिपेंडेंट पर्सन होगा तो पार्लियामेंट की फंक्शनिंग और इफेक्टिव हो जाएगी। फिर पार्लियामेंट की फंक्शनिंग में एग्जीक्यूटिव जो बोलेगा वो नहीं होगा। समझिए, executive, prime minister, council of minister कितने भी इन्फ्लुएंशियल हो पूरे इंडिया में, लेकिन पार्लियामेंट के अंदर वो अकाउंटेबल है टू अदर एमपीज। पार्लियामेंट के अंदर उनके against no confidence motion file हो सकता है, उनको कुर्सी पर से हटाया जा सकता है। तो एग्जीक्यूटिव को अगर अकाउंटेबल ठहराना है लेजिस्लेचर को, तो एक एफिशिएंट सेक्रेटेरिएट सिस्टम बहुत ज्यादा जरूरी है लोकसभा और राज्यसभा के अंदर। अब इस सेक्रेटेरिएट सिस्टम के जब टॉप पे बैठा दिए जाते हैं IAS officer, IPS officer, IRS officer, तो ये रिटायर्ड ब्यूरोक्रेसी होती है। रिटायर्ड ब्यूरोक्रेसी ने किसी दूसरी पावर की ब्रांच में काम किया है और ये रिटायर्ड ब्यूरोक्रेसी का कहीं ना कहीं कनेक्ट होता है सरकार के साथ। सरकार उसी ब्यूरोक्रेट को गद्दी पर बैठाएगी जो ब्यूरोक्रेट उस सरकार की अच्छी नजरों में होगा। और अगर एक ऐसा ब्यूरोक्रेट जो कि सरकार की अच्छी नजरों में है, वो अगर सचिवालय के हेड पे बैठ जाता है तो सचिवालय में वही होगा जो सरकार चाहती है, एग्जीक्यूटिव चाहता है। और यही नहीं होना चाहिए। पार्लियामेंट के अंदर सेक्रेटेरियल स्टाफ हमेशा इंडिपेंडेंट रहना चाहिए, तभी पार्लियामेंट एफिशिएंट तरीके से काम कर पाएगी। क्योंकि पार्लियामेंट की एफिशिएंसी का मतलब यह है कि लेजिस्लेचर एग्जीक्यूटिव को रिस्पॉन्सिबल ठहराए। I hope अब तक आप समझ पा रहे हो कि लेजिस्लेचर और एग्जीक्यूटिव के बीच का फर्क क्या है। मैंने यहाँ पे बता भी दिया और लक्ष्मीकांत ने भी बहुत डिटेल में पढ़ाया। अब देखते हैं कि राज्यसभा के अंदर कौन-कौन से सेक्रेटरी जनरल ने पहले काम किया। देखा जाए तो पहली पार्लियामेंट बनी उन्नीस सौ बावन में, तब से लेके अब तक राज्यसभा के अंदर रामाचार्युलू जी से पहले 11 सेक्रेटरी जनरल काम कर चुके हैं। अब इन 11 सेक्रेटरी जनरल में कुछ लोग लैटरल एंट्री के थ्रू आए थे, मतलब आप कह सकते हो कि वो सबऑर्डिनेट जो सेक्रेटेरिएट स्टाफ है उसमें से बने हैं, लेकिन ज्यादातर जो यहाँ पे बने हैं वो सिविल सर्वेंट्स रहे हैं। पहली पार्लियामेंट में जब पहली राज्यसभा आई तो पहले सेक्रेटरी थे एस एन मुखर्जी साहब, एक सिविल सर्वेंट थे ये, लेकिन उसके बावजूद इनका यहाँ पे सेक्रेटरी बनना जस्टिफाइड था। क्यों जस्टिफाइड था? क्योंकि ये कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के सेक्रेटेरिएट में ज्वाइंट सेक्रेटरी की तरह काम कर चुके थे और संविधान को ड्राफ्ट करने में चीफ ड्राफ्ट्समैन थे। तो ओवरऑल एस एन मुखर्जी जी के अपॉइंटमेंट के ऊपर यहाँ पे क्वेश्चन उठाना सही नहीं है, वो बड़े आला लेवल के दिमाग वाले इंसान थे। फिर एस एस भालेराव जी राज्यसभा सेक्रेटेरिएट उन्होंने ज्वाइन किया डेप्यूटी सेक्रेटरी उन्नीस सौ अट्ठावन में और वो तीसरे सेक्रेटरी जनरल बने 1976 में। ठीक है भाई, इससे पहले ये असिस्टेंट सेक्रेटरी रह चुके थे हैदराबाद की लेजिस्लेटिव असेंबली में और सेक्रेटरी रह चुके थे महाराष्ट्र की लेजिस्लेटिव असेंबली में। सुदर्शन अग्रवाल जी राज्यसभा में डेप्यूटी सेक्रेटरी लगे थे और चौथे सेक्रेटरी जनरल बने उन्नीस सौ इक्यासी में। उसके बाद 1993 से लेके आप कह लीजिए 2021 में जब रामाचार्युलू जी का अपॉइंटमेंट हुआ, उसके बीच में जितने भी सेक्रेटरी जनरल बने हैं राज्यसभा के अंदर वो सब सिविल सर्वेंट हैं। और ब्यूरोक्रेसी क्यों यहाँ पे सेक्रेटरी जनरल की पद पे नहीं बैठना चाहिए, इसका रीजन मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। और रामाचार्युलू जी को हटा के जब पीसी मोदी को बनाया गया तेरहवां सेक्रेटरी जनरल, तो यह बताया गया कि यह भी एक रिटायर्ड आईआरएस ऑफिसर है। ठीक है, तो यही लॉजिक है यहाँ पे। आर्टिकल 98 संविधान का क्या बोलता है कि भैया दोनों हाउसेज ऑफ पार्लियामेंट, लोकसभा और राज्यसभा, इनके दो अलग-अलग सचिवालय होंगे और इन अलग-अलग सचिवालय का काम करने का जो तरीका है वो काफी हद तक इंडिपेंडेंट होना चाहिए, इंटरफेरेंस नहीं होनी चाहिए यहाँ पे किसकी, एग्जीक्यूटिव की। और अगर आपको एग्जीक्यूटिव की इंटरफेरेंस नहीं करनी है तो बेस्ट तरीका यह है कि जो सेक्रेटेरियल स्टाफ है पार्लियामेंट का उसको इंडिपेंडेंट रखो। और सेक्रेटेरियल स्टाफ पार्लियामेंट का तब इंडिपेंडेंट रहेगा जब पार्लियामेंट के सेक्रेटेरियल स्टाफ में एक ब्यूरोक्रेट की पोस्टिंग ना हो, क्योंकि जब ब्यूरोक्रेट की पोस्टिंग होगी तो ब्यूरोक्रेट्स कहीं ना कहीं सरकार के दूसरे ऑर्गन्स में काम किए होते हैं, उनके पॉलिटिकल ऑफिसर्स के साथ कनेक्शन होते हैं, और जब पॉलिटिकल ऑफिसर्स का ही सेक्रेटेरिएट के साथ कनेक्शन हो जाएगा तो पार्लियामेंट के अंदर एग्जीक्यूटिव की ही चलेगी, जो कि यहाँ पे सही नहीं है। और मैं आपको बता दूँ, सेक्रेटरी जनरल के पद के साथ एक गरिमा जुड़ी हुई होती है। सेक्रेटरी जनरल का पद कैबिनेट सेक्रेटरी के पद के ऑलमोस्ट बराबर होता है, ठीक है ना। राज्यसभा के अंदर जो दो टॉप के मतलब आपके लोग पद हैं वो है चेयरमैन और डेप्यूटी चेयरमैन, और राज्यसभा का जो चेयरमैन होता है वो तो वाइस प्रेसिडेंट होता है इंडिया का। और इन दो पद के बाद आता है सेक्रेटरी जनरल का पद। सेक्रेटरी जनरल के पद के बाद बहुत से प्रिविलेजेस हैं, इनको अरेस्ट नहीं किया जा सकता, क्रिमिनल प्रोसीडिंग्स इनको इम्यूनिटी होती है, ठीक है ना। इनके राइट्स को आप ब्रीच नहीं कर सकते, अगर राइट्स को ब्रीच करोगे तो कंटेम्प्ट ऑफ राज्यसभा माना जाएगा या लोकसभा माना जाएगा, जहां का भी वो सेक्रेटरी जनरल है। जो सेक्रेटरी जनरल है राज्यसभा का, लोकसभा का, उसके पास बहुत सारी पार्लियामेंट्री और एडमिनिस्ट्रेटिव रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, और इनको पूरा करने के लिए सेक्रेटरी जनरल के पद पे बैठने की एक एलिजिबिलिटी कंडीशन ये भी होती है कि उस पर्टिकुलर इंडिविजुअल को पार्लियामेंट्री प्रोसीजर के बारे में पता हो, प्रैक्टिसेस के बारे में पता हो, प्रेसिडेंट के बारे में पता हो, और वो तभी पता होगा जब वो पहले इस प्रकार की पोस्टों में काम कर चुके हों। और ब्यूरोक्रेट्स इस प्रकार की पोस्टों में काम नहीं करते। PC Modi retired IRS officer हैं, उन्होंने रेवेन्यू डिपार्टमेंट में काम किया होगा, एक्साइज में, जीएसटी में, कस्टम्स में, ठीक है ना। उन्होंने यहाँ पे थोड़ा ना काम किया होगा पार्लियामेंट्री प्रोसीजर्स में, तो उनका यहाँ पे सेक्रेटरी जनरल के पद पर बैठना गलत था, खासकर रामाचार्युलू जी को हटा के बैठना तो बिल्कुल गलत था। ये ऑथर यहाँ पे बोल रहा है। अच्छा, राज्यसभा के बजाय अगर लोकसभा की बात की जाए तो लोकसभा में जो नौ स्टाफ मेंबर रहे हैं, including the lateral entry officers raised to become secretary general. Lok Sabha का रिकॉर्ड फिर भी सही बताया जा रहा है। लोकसभा के अंदर जो भी सेक्रेटरी जनरल यहाँ पे बने हैं, ज्यादातर जो सबऑर्डिनेट सीट है वहां से ही आए हैं, सिविल सर्वेंट्स थोड़े से कम है when compare to Rajya Sabha. अब कौन कौन आया कौन कौन नहीं आया एग्जैक्टली मैं नाम यहाँ पे नहीं ले रहा हूं। इस बेसिक आर्टिकल का जो क्रक्स है वो क्रक्स मैंने यहाँ पे आपको समझाया है। क्रक्स ये है कि लोकसभा राज्यसभा के अंदर एग्जीक्यूटिव को रिस्पॉन्सिबल ठहराने के लिए जो सचिवालय की पोस्ट होती, जो सचिवालय की फंक्शनिंग है, उसका ऑटोनॉमस होना जरूरी है। और उसको ऑटोनॉमस करने के लिए बेहतर रहेगा कि ब्यूरोक्रेट्स का अपॉइंटमेंट सेक्रेटरी जनरल की पोस्ट में ना हो, और उससे बेहतर तो ये रहेगा कि एक ऑल इंडिया सर्विस यहां पे बनाई जाए। चूंकि इंडिया में ऐसी रिप्रेजेंटेटिव बॉडी बहुत है, पंचायत की बात कर लो, ब्लॉक पंचायत की बात कर लो, जिला परिषद की बात कर लो, म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन की बात कर लो, राज्य की सरकार की बात कर लो, स्टेट लेजिस्लेचर, यूनियन लेजिस्लेचर, इन सब जगहों पे कहीं ना कहीं सेक्रेटेरियल स्टाफ की जरूरत है। और इस सेक्रेटेरिएट स्टाफ को रिक्रूट करने के लिए अगर ऑल इंडिया सर्विस बना दी जाए तो ज्यादा बेटर रहेगा। ये जो सर्विस रहेगी ये इंडिपेंडेंट रहेगी सरकार के, इनके ऊपर पार्लियामेंट का सीधा सीधा कंट्रोल होगा, ज्यादा एफिशिएंट तरीके से यहाँ पे एडमिनिस्ट्रेटिव काम होगा पार्लियामेंट के अंदर या किसी भी रिप्रेजेंटेटिव बॉडी के अंदर। ठीक है भाई, रिक्रूटमेंट भी स्पेसिफिक होगा, ऑब्वियसली बात है। पार्लियामेंट्री नॉलेज, प्रेसिडेंट्स की नॉलेज होनी बहुत जरूरी है इस प्रकार की सर्विस में सेलेक्ट होने के लिए, लेकिन ऐसी सर्विस कोई बनाई जाएगी चांसेस कम है। एक व्यू पॉइंट यहाँ पे विनोद भानु साहब दे रहे हैं।
फिर बात करते हैं अब लो to equitable access to essential medicine. यहाँ पे क्या बताया जा रहा है भाई, जब कोविड 19 भयंकर फैल रहा था अक्टूबर 2020 में, दुनिया भर में अफोर्डेबल वैक्सीन, मेडिसिन वगैरह की कमी थी। उस समय पे एक प्रपोजल सामने लेके आए थे इंडिया और साउथ अफ्रीका मिलके। इंडिया साउथ अफ्रीका ने मिलके बोला कि दुनिया भर में जितनी भी कोविड 19 की वैक्सीन हैं, टेक्नोलॉजीज हैं, ड्रग्स हैं, डायग्नोस्टिक डिवाइसेस हैं, उनके ऊपर से पेटेंट हटा दीजिए, उनको ट्रिप्स वेवर दे दीजिए और ट्रिप्स वेवर के बाद उनकी लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग पूरी दुनिया में शुरू हो जाए, खासकर डेवलपिंग कंट्रीज में शुरू हो जाए, जिसके बेसिस पे उन प्रोडक्ट्स को गरीब कंट्रीज में भी एक्सपोर्ट किया जा सके, सब लोग कोविड 19 से बच सकें। ये आइडिया इंडिया साउथ अफ्रीका ने दिया था। ऑब्वियस सी बात है, इस आइडिया को डेवलप्ड कंट्रीज नहीं मानेंगी। शुरुआत में तो सारी डेवलप्ड कंट्रीज ने इसको अपोज किया, बाद में आप कह सकते हो कि जो बाइडेन की सरकार आने के बाद यूएस ने सपोर्ट किया, लेकिन यूएस ने बोला कि हम इसको सपोर्ट कर रहे हैं केवल वैक्सीन्स के रिस्पेक्ट में। और आज की डेट में देखिए तो 18 मंथ्स लेटर लगभग एक मेंबर कंट्रीज ऑफ डब्ल्यूटीओ के पास कोई कॉमन ग्राउंड नहीं है। मतलब डब्ल्यूटीओ की सारी कंट्रीज इस बात के ऊपर डिसीजन नहीं ले पाई है कि भाई वेवर देना है ट्रिप्स का कि नहीं देना है। ठीक है, लगभग तिरसठ डेवलपिंग कंट्रीज बोल रही है कि हाँ भाई वेवर दे दो। 44 कंट्रीज ने एक मिक्स्ड टाइप का सपोर्ट दिया है। बाइडेन ने भी सपोर्ट दिया है, यूएस ने सपोर्ट दिया है, बट इनका जो सपोर्ट है वो काफी हिला हुआ है, न्यूट्रल नहीं है, केवल वैक्सीन के रिस्पेक्ट में परमिशन दे रहे हैं। यूरोपियन यूनियन का कोई क्लियर ग्राउंड है ही नहीं। अब जाके कहीं यूरोपियन यूनियन की तरफ से एक वेवर प्रपोजल निकल के आ रहा है। यूरोपियन यूनियन बोल रहा है कि ठीक है भाई, ये जो प्रपोजल आया था इंडिया साउथ अफ्रीका का, ये हम मान लेते हैं, लेकिन मानने का जो तरीका बता रहा है ना यूरोपियन यूनियन, ये थोड़ा हिला हुआ बता रहा है। यहाँ पे यूरोपियन यूनियन बोल रहा है कि आप कंपलसरी लाइसेंसिंग को अडॉप्ट कर लो। कंपलसरी लाइसेंसिंग क्या है? तो भाई कंपलसरी लाइसेंसिंग के अंदर इंडिया को मान लीजिए अपने डोमेस्टिक मार्केट में किसी इंटरनेशनल ड्रग की बहुत जरूरी है, कोई इंटरनेशनल ड्रग है, मान लो मॉडर्ना है। अब इंडिया को लगता है कि बहुत ज्यादा कोरोना केसेस फैल रहे हैं, हम मॉडर्ना को बना लेंगे और अपने देश में बांटेंगे, इरिस्पेक्टिव ऑफ द फैक्ट कि डब्ल्यूटीओ में हमें इस बात की परमिशन नहीं है। तो कंपलसरी लाइसेंसिंग के रिजीम के अंदर एक कंट्री एक्स्ट्राऑर्डिनरी सर्कमस्टांसेस के अंदर मेडिसिन बना सकती है। यूरोपियन यूनियन कह रहा है कि भाई ठीक है, आप कंपलसरी लाइसेंसिंग के अंदर मेडिसिन बना लो, लेकिन आप सिर्फ वैक्सीन बनाओगे। समझो बात को, ओवरऑल यूरोपियन यूनियन परमिशन तो दे रहा है, मतलब बातचीत कर रहा है कि ठीक है भाई, जो भी वैक्सीन की टेक्नोलॉजी है और वैक्सीन बनाने का जो प्रोसेस आप बोल रहे हो इंडिया साउथ अफ्रीका, हम उसको मानते हैं, आप बना लो, लेकिन जो वैक्सीन को बनाने का फॉर्मूला है उसका पेटेंट हमारे पास रहेगा, उसके बल्क ड्रग्स हम किस दाम पे आपको प्रोवाइड करेंगे वो हम डिसाइड करेंगे। हाँ, आप अपने देश में वैक्सीन बना लो और इसको बाहर के देशों को एक्सपोर्ट कर लो। अच्छा, उसमें भी बहुत सारे रिस्ट्रिक्शंस लगा रखे हैं।
सिर्फ डेवलपिंग कंट्रीज वैक्सीन बना सकती हैं, लीस्ट डेवलपिंग कंट्रीज नहीं। फॉर एग्जाम्पल बांग्लादेश की बात करिए, बांग्लादेश में फार्मास्यूटिकल सेक्टर बहुत तेजी से ऊपर बढ़ रहा है, लेकिन आज भी बांग्लादेश एक लीस्ट डेवलप्ड कंट्री की कैटेगरी में आता है। तो चूंकि बांग्लादेश एक लीस्ट डेवलप्ड कंट्री कैटेगरी में आता है, developed country sorry developing country category में नहीं आता है, तो इसीलिए बांग्लादेश इस पर्टिकुलर कंपल्सरी लाइसेंसिंग जो कि यूरोपियन यूनियन अनाउंस कर रहा है उसमें पार्टिसिपेट नहीं कर सकता है। मतलब यूरोपियन यूनियन के अभी के जो नियम कानून निकल के आ रहे हैं उनके हिसाब से केवल डेवलपिंग कंट्रीज जिन्होंने दुनिया भर में 10% से कम कोविड नाइनटीन की वैक्सीन को एक्सपोर्ट किया है वो यहाँ पे वैक्सीन बना के बेच सकती हैं। अब चूंकि बांग्लादेश एक डेवलपिंग कंट्री नहीं है, लीस्ट डेवलप्ड कंट्री है, तो बांग्लादेश यहाँ पे वैक्सीन एक्सपोर्ट नहीं कर सकती और इंडिया यहाँ पे वैक्सीन एक्सपोर्ट कर सकता है। इंडिया ने जितना भी अब तक वैक्सीन एक्सपोर्ट किया उसमें इंडिया का जो परसेंटेज है वो 2.4% है। मोस्ट प्रॉब्ली ये शर्तें चाइना की फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री को कंटेन करने के लिए रखी गई हैं। चाइना दुनिया भर में लगभग 33% वैक्सीन को और उनसे रिलेटेड टेक्नोलॉजीज को एक्सपोर्ट कर रहा है। तो ओवरऑल इस कंपल्सरी लाइसेंसिंग के रिजीम का, इस कंपल्सरी लाइसेंसिंग की सुविधा का चाइना गलत प्रकार से इस्तेमाल ना कर ले, इसलिए 10% वाली लिमिट यहां पे रखी गई है। बहरहाल ओवरऑल जिन शर्तों के ऊपर यूरोपियन यूनियन यहां पे वैक्सीन टेक्नोलॉजी प्रोवाइड कर रहा है वो शर्त इंडिया साउथ अफ्रीका को नहीं माननी चाहिए, क्योंकि यूरोपियन यूनियन बल्क ड्रग अपने रेट पे देगा, जो टेक्नोलॉजीज होंगी वो अभी भी प्रोटेक्टेड होंगी, उन टेक्नोलॉजीज को आप लीक नहीं कर सकते, वो technologies vaccine manufacture pharmaceutical product company के नाम पे ही होंगी, ठीक है ना। वो टेक्नोलॉजी यहाँ पे पूरी तरीके से डिवॉल्व नहीं की जा रही है और अगर उसको आप वायलेट करोगे तो आपके ऊपर भारी सैंक्शंस लग सकते हैं। ट्रिप्स का वेवर अलग से नहीं दिया जा रहा है, कंपल्सरी लाइसेंसिंग के अंदर यूरोपियन यूनियन बोल रहा है कि भाई डेवलपिंग कंट्रीज तुम वैक्सीन बना लो, बेच लो, लेकिन वैक्सीन बनाने का बल्क ड्रग हम आपको बताएंगे, वो हम आपको अपने दाम पे बेचेंगे। तुम अपने नोटिफिकेशंस के थ्रू इस बात को पब्लिश करोगे कि ठीक है तुमने हमसे इतनी टेक्नोलॉजी ली है, इस दाम पे ली है, तुम इतने दाम पे बेच रहे हो। इस प्रकार की रिक्वायरमेंट ट्रिप्स वेवर में नहीं होती। तो ट्रिप्स वेवर ना देके ओवरऑल एक प्रकार का कॉम्प्रोमाइज ढूंढा जा रहा है। उस कॉम्प्रोमाइज में कहीं ना कहीं इंडिया साउथ अफ्रीका इंगेज नजर आ रहे हैं, क्योंकि इंडिया साउथ अफ्रीका को लग रहा है कुछ नहीं से कुछ भला, लेकिन ये जो कुछ भला वाला फैक्टर है वो प्रॉपर तरीके से सामने नहीं आ रहा है, क्योंकि यहां पे डेवलप्ड कंट्रीज अपनी शर्तों पे वैक्सीन टेक्नोलॉजी को प्रोवाइड कर रही हैं और शर्तें इतनी स्ट्रिंजेंट हैं कि बहुत ज्यादा बेनिफिट दुनिया को नहीं मिल पाएगा। अभी भी फार्मास्यूटिकल कंपनीज की जो इनकम है वो चालू रहेगी। दुनिया भर की लीस्ट डेवलप्ड कंट्रीज में वैक्सीन बहुत सस्ती नहीं होने वाली है, क्योंकि बल्क ड्रग ये डेवलपिंग कंट्रीज, ये डेवलप्ड कंट्रीज महंगी बेचेंगी, ठीक है ना, भले ही इंडिया जैसी कंट्रीज कितने भी सस्ते पे ड्रग की मैन्युफैक्चरिंग करें। और सबसे खास बात यह कि वैक्सीन की टेक्नोलॉजी, डायग्नोस्टिक डिवाइसेस की टेक्नोलॉजी, बल्क ड्रग की टेक्नोलॉजी, ये सब प्रोवाइड नहीं की जाएगा। आपको सिर्फ बल्क ड्रग प्रोवाइड किया जाएगा और बनाने का तरीका बताया जाएगा और वो तरीके भी पेटेंटेड होंगे। किसके नाम पे? जो सोर्स कंपनी है उसके नाम पे। तो ये एक पर्टिकुलर न्यूज मैंने यहाँ पे डिस्कस की है। तो thank you for watching friends. यहाँ पे मैं अपना एडिटोरियल खत्म करता हूँ। I hope आपको कुछ ना कुछ सीखने को मिला हो। इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिएगा, टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिएगा। If possible please click the join button. Have a great day friends, good bye.